हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपाली और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम देखने वाले झारखंड की फेमस डिश जो है धुस्का। ब्रेकफास्ट रेसिपी है ये और बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो आइए देखते हैं। तो एक कटोरी से मैंने चना दाल ली है, सेम कटोरी से हाफ कटोरी उड़द की दाल लेनी है और सेम कटोरी से मैंने चावल लिए हैं। ये दूसरे भगोने में लेती हूँ। तो डेढ़ कप मतलब डेढ़ कटोरी चावल लिया है यहाँ पे। डेढ़ कटोरी चावल, एक कटोरी चना दाल और आधा कटोरी उड़द दाल। अब ये दोनों अच्छे से धो के पानी में रखना है, उसको भिगोना है हमें कम से कम पाँच या छः घंटे के लिए इसको रखना है। आप ओवरनाइट भी सोक करने के लिए रख सकते हैं। तो मैंने ये छः घंटे के लिए रख दिया था। दाल और चावल दोनों अच्छे से भीग चुके हैं, मैंने सारा पानी निकाल दिया है। अभी इनको पीसना है हमें। तो पीसते समय एक मिक्सर जार में मैंने दो हरी मिर्च ली है, सात लहसुन की कलियाँ, सात या आठ, एक छोटा चम्मच जीरा, भुना जीरा नहीं है, रेगुलर कच्चा जीरा ही है। अब ये दाल हम इसमें डालेंगे, मतलब मूंग दाल, चना दाल और उड़द की दाल, और अच्छे से पीस लिए है मैंने, देख सकते हैं आप। और ज़रूरत पड़े तो थोड़ा पानी हम ऐड कर सकते हैं पीसने के लिए। तो ये अभी मैं एक बाउल में निकाल लेती हूँ। और इसी तरह से बची हुई जो दालें हैं वो और चावल ये दोनों भी पीस लेते हैं। अच्छे से फाइन पीसना है हमें, दरदरा नहीं रखना। तो मैंने ये पीस लिया है। अब इसको मिक्स करते हैं चम्मच चलाते हुए। साथ साथ में इसमें धनिया पत्ता डालते हैं, एक साथ ही मिक्स हो जाएगा वो। नमक, एक छोटा चम्मच हल्दी। अब इसको मिक्स कर लेते हैं। मैंने हरी मिर्च यहाँ पे यूज़ किया, आपको चाहिए तो आप लाल मिर्ची पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। तो ये मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। हमें इडली का बैटर इतना ये गाढ़ा चाहिए और थोड़ा फेंटना है इसको ताकि इसमें बबल्स ऐड हो जाए और हमारा जो धुस्का है वो स्पॉन्जी हो जाए। जितना फेंटेंगे उतना ये हमारे धुस्का अच्छे से फूलेंगे और स्पॉन्जी बनेंगे। अगर आपको सोडा डालना है तो ये करते समय डालना है, मतलब जब हम तेल में धुस्का छोड़ेंगे उसके जस्ट पहले हमें ये सोडा डालना है। और सोडा की क्वांटिटी वन फोर्थ छोटा चम्मच, एकदम थोड़ा सा दो पिंच डालना है। मैं नहीं डाल रही यहाँ पे, तो विदाउट सोडा बना रही हूँ मैं। तो तेल अच्छे से गर्म कर लिया है मैंने और उसमें चम्मच की सहायता से इसमें धुस्का मैं छोड़े जा रही हूँ। तो आप देख सकते हैं धुस्का डालते ही वो तेल पे तैरने लगा है, मतलब तेल अच्छे से गर्म है।
तेल गरम होना चाहिए। अगर तेल गरम नहीं हो, कम गरम हो, तो ये धुस्का बहुत ही ऑयली हो जाएंगे, वो ऑयल पी जाएंगे। और आप सोडा यूज़ कर रहे हैं तो ऑब्वियसली वो थोड़ा सा ऑयली हो ही जाएंगे, इसलिए मैं जनरली सोडा नहीं यूज़ करती। तो एक साइड से पूरा इसको गोल्डन कलर आने तक रखना है हमें। अभी गैस मीडियम कर सकते हैं हम, ताकि ये तेल में अंदर तक अच्छे से पक जाए, अंदर कच्चा ना रहे। वैसे कच्चे रहते नहीं हैं। और साइड में जो बूंदी गिरी थी वो निकाल रही हूँ थोड़ी देर बाद, क्योंकि वो क्रिस्पी हो चुकी है। अभी एक साइड से धुस्का हमारे अच्छे से गोल्डन हो चुके हैं, तो मैं उसकी साइड पलट रही हूँ। तो ये धुस्का हम आलू और टमाटर की जो सब्जी आती है, पूरी भाजी के साथ हम जो खाते हैं वो सब्जी के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही इसका कॉम्बिनेशन अच्छा लगता है। आप ये सब्जी बनाइए, उसके साथ ये सर्व कीजिए, बहुत ही अच्छा लगेगा। अब ये दोनों साइड से मैं उसको अच्छे से गोल्डन कलर आने तक तल रही हूँ। गरम गरम भी ये अच्छे लगते हैं, ठंडे होने के बाद भी आप ये खा सकते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। अब ये इसको निकाल लेती हूँ और इसको आलू टमाटर की जो सब्जी होती है चटपटी, उसके साथ सर्व करना है। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो, जो कि झारखंड की फेमस रेसिपी है, तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही ट्रेडिशनल रेसिपी मैं लाती रहूँगी। तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।